काना जी के सभी भगतों को मेरी तरफ से रादे कृष्णा मैं प्रात्ना करती हूं कि आप सभी स्वस्तों और खुर्ष्यों तो देखे फ्रेंस आज हम लड़ू को पाल जी के लिए ये बहुती कुपसुरो सी न्यूड डिजाइन समर स्पेशल ड्रेस और साथ में ये किसे बहुत आसानी से डालना है फिर आगे की तरफ से हमने ये डोडी लगाई हुई है इसको हम ऐसे ले जाकर पीछे की तरफ पांधेंगे और हमें काना जी को ये क्याप भी पहना देनी है तो देखे फ्रेंस हमने लड़ू को पाल जी को ये सुन्दर सी पोशाक पहना है और आप देख सकते हैं काना जी इस ड्रेस को पहन कर कितने अच्छे लग रहे हैं इसका लुक भी बहुत अच्छा आया है इस ड्रेस को बनाना बहुत असाने मैंने एकदम सिंपल तरीके से ये सुन्दर सी ड्रेस बनाना बताया है तो प्लीज वीडियो को लास्ट तक बंखिएगा जिसे कि आप भी बहुत असानी से ड्रेस बना कर काना जी को पहना सकेंगे अगर आप ड्रेस से रेलेटिड या फिर वीडियो से रेलेटिड कोई नौलेज चाहते हैं या फिर कोई कुछन पूछना चाहते हैं तो मुझे मेरे इंस्टाग्राम पर पूच सकते है मेरा इंस्ट्राग्राम है आधी कॉल्च्रोर वोल्च 268 साथी साथ मुझे फॉलो भी करें तो चलिए फ्रेंज अब हम ये बहुत ही कुप सुरो सी काना जी की न्यू डिजाइन समर स्पेशल ड्रेस बनाना शुरू करते हैं इसके पहले अगर आपने अब तक मेरे चानल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज मेरे चानल को सब्सक्राइब कर लीजे साथी साथ बेल आइकन भी ब्रेस करिए जिसे मेरे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले ड्रेस पनाने के लिए हमने दिखे यलो कलर के कॉटन के फाबरिक में से दो पीसेस कट कल दी हैं मैंने कॉटन का कपड़ा यूज के है क्योंकि गर्मियों में काना जी के लिए कॉटन का कपड़ा बहुत साथा आराम दायक रहता है और मैं कोशिश करती हूँ कि काना जी को में जादा से जादा कॉटन के कपड़े से बनी हुई ड्रेसेस ही पहना हूँ जिसे कि उन्हें आराम रहे अगर आपके पास कॉटन का कपड़ा ना हो तो आप इसकी जगव पे टफेटा, सिल्क, रियोन, कोई भी कपड़ा यूज करके बहुत आसानी से ये ज्रेस पना करकाना जी को पहना सकते हैं अब मैं आपको इसका मेजरमेंट बता देती हूँ तो देखे इसकी यहां से यहां तक की जो टोटल लंबाई है वो मैंने 7 इंच यानि की 7 इंच रखी है बराबर करके रखने के बाद अब हम इसको ऐसे सीधा कर लेंगे सीधा करने के बाद हमें देखे एक पर और इसको ऐसे फोल्ड करना है फोल्ड करने के बाद अब उपर से देखे ये फोल्डेट वाली साइड है और नीचे की तरफ से ये उपन वाली साइड है तो जो folded वाली side है यहां से हमें इसको measure करना है और 0.75 inch मैं आपको बता दू देखें यह half inch है और यह one inch है तो इसके बीच का जो यह वाला हिस्सा होता है इसको हम 0.75 inch कहते हैं तो यहां से ऐसे measure करते हुए हमें 0.75 inch पे marking कर लेनी है जिसको कि हम यहां किनारे पे नीचे लिया के मिला देंगे इस तरीके से मैं आपको पास से दिखाती हूँ आप देख सकते हैं हमने यहां पे जो marking की थी यहां से ऐसे गुलाई देते हुए हमने यहां किनारे पे लिया के इस line को मिला दिया है अब हम इसको cut कर लेंगे cut करने के बाद जब हम इसको open करेंगे तो देखे इसका shape कुछ इस तरीके से आजाएगा अब हमें दोनों pieces को अलग कर लेना है अब देखे यह जो किनारे से हमने गुलाई देते हुए cutting की है इधर की तरफ से हमें सिर्फ एक बार इसको ऐसे fold करना है और fold करते हुए इस पे यहां से लेके यहां तक सिलाई लगा लेनी है ठीक इसी तरीके से यह जो दूसरा piece है इसमें भी जिधर से गुलाई दी है हमने उधर से हम सिर्फ एक बार इसको ऐसे fold करेंगे पतला सा बहुत जादा चोड़ा नहीं fold करना है हमें ऐसे पतला सा fold करते हुए हमें यहां से यहां तक सिलाई लगा लेनी है दोनों pieces में हमने देखे किनारे से जो यह गुलाई में cut किया था यहां पे एक बार fold करते हुए इसके उपर सिलाई लगा ली है अब यहां से कपड़ा निकले का भी नहीं और ड्रेस खराब भी नहीं होगी अब उपर और नीचे दोनों तरफ से हमें इसको double fold करना है तो देखे एक बार हम इसको fold करेंगे फिर एक बार और fold करेंगे ऐसे double fold करते हुए हम उपर नीचे से सिलाई लगाएंगे दोनों ही pieces में हमने देखे दोनों ही pieces में उपर और नीचे से double fold करते हुए सिलाई लगा ली है अब हमें इन दोनों pieces को आपस में joint करना है तो उसके पहले देखे इस तरीके से हम इसको रखेंगे एक पीस हमें सीधा करके रखना है और यह जो दूसरा पीस है इसको हमें पलट कर पीछे की तरफ से रखना है यानि कि दूसरे पीस की सीधी वाली साइड हमें अंदर की तरफ रखनी है इस तरीके से हम इसको एकदम बराबर करते हुए रखेंगे अब यहां किनारे से हम इसको मैजर करेंगे और 1.5 इंच यानि की 2.5 इंच पे इधर की तरफ से मार्किंग कर लेंगे फिर यहां इधर दूसरे तरफ से भी हमें देखे मैजर करना है इसको और 1.5 इंच यानि की 2.5 इंच पे मार्किंग कर लेनी है इस तरीके से मार्किंग करने के बाद अब देखे यहां से लेके यहां तक यह जो हमने मार्किंग किया यहां तक हम सिलाई लगा कर दोनों पीसे को जोइंट करेंगे और इधर की तरफ से भी यहां पे जो हमने मार्किंग किया यहां तक हम दोनों पीसे को सिलाई लगा कर पिर ये जो हमने बीच में सिलाई लगाई थी ना तो जो कपड़ा है एक्स्रा इसको हम ऐसे फैला लेंगे फैलाने के बाद अब हमें यहां से सिलाई लगानी है ये चीज हम ध्यान रखेंगे ये जो कपड़ा हमने फोल्ड किया है इसके ऊपर रखते हुए और ऐसे हम चोड़ा था वो काना जी के लिए नेक बन गया है अब हम इसमें लेस लगाएंगे तो मैंने ये वाइट कलर की पॉम पॉम लेस ले ली है अब देख सकते हैं ये कितनी सुंदर लेस है और मार्केट में बहुती इजली मिल जाती है मुझे यलो कलर के साथ वाइट कलर का कॉ चारो तरफ से ये लेस लगा लेंगे साथी साथ ये जो हमने देखे काना जी के लिए नेक बनाया है ना इस पे भी हमें यहां से ऐसे चारो तरफ से लेस लगानी है हमने देखे चारो तरफ से लेस लगा ली है और इसके साथी साथ हमने गले पे भी लेस लगा ली है अब ड काना जी का इसे आधा इंच नीचे हमें डोरी लगानी है तो देखे इस तरीके से हम यहां पे डोरी रखेंगे एक दम बराबर करते हुए हमें रखना है दोनों ही तरफ से हम बराबर डोरी छोड़ देंगे और बीचो बीच में रखते हुए यहां से सिलाई लगा कर हमें डो जोईंट कर देनी है डोरी लगाने के बाद अब दिखे ड्रेस कम्प्लीट हो गया है, अब काना जी के लिए क्याप बनाएंगे, लिए मैंने फिर से ये यलो कलर के फाब्रिक से एक पीस कट किया है, और इसकी यहां से यहां तक कि जो टोटल लंबाई है, वो मैंने 4 इंच य वाली लेस भी लगा लेंगे नीचे से लेस लगाने के बाद अब हमें इसको सीधा रखना है और बीच में से हम इसको फोल्ड कर लेंगे फिर यहां किनारे से सिलाई लगा कर हमें जॉइंट कर लेना है दोनों पीस इसको किनारे से सिलाई लगाने के बाद अब हमने यह सुई करना है चारो तरफ से टक करने के बाद अब हम इसको खीच के ऐसे टाइट कर लेंगे और टाइट करके हमें दो-तीन बार इसको यही पर लोक कर लेना है जिसे की कैप खुलेगी नहीं और खराब भी नहीं होगी लोक करने के बाद हमें पलट कर कैप सीधी कर लेनी है तो अब देख सकते हैं काना जी के लिए कैप भी कम्प्लीट हो गई है तो देखे फ्रेंस हमारे लड़ू को पाल जी के लिए बहुत ही कुपसूरा सी न्यू डिजाइन समर स्पेशल ड्रेस और ये कैप बनकर विल्कुल तैयार है और इसको बनाना भी बहुत आसान है तो अगर आपक इसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले थैंक यू